स्वागत है आप सभी का दोस्तों आपके अपने चैनल Study With Mahesh में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पाठ योजना संख्या तेरह को लेकर के, जो कि आपका शारीरिक शिक्षा नामक विषय से संबंधित है और आज का प्रकरण है हमारा शारीरिक शिक्षा। तो आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे। इसके प्रीवियस वीडियो की बात की जाए तो हमने बात की थी लेसन प्लान नंबर ट्वेल्व को लेकर के, जो कि आपका गणित विषय से संबंधित था। तो अगर आप डीएलएड या BTC फ़ोर्थ सेमेस्टर में हैं तो आपको one to twenty lesson plan तैयार करने होंगे सभी सब्जेक्ट के लिए क्लास सिक्स टू एट से। तो इसके लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं, वहाँ पर आपको काफ़ी सारे Lesson Plan बताए गए हैं, जिसे देख करके आप अपने टीचिंग के लिए Lesson Plan तैयार कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। सबसे पहले आप यहाँ पर पाठ योजना संख्या यानी नंबरिंग आप अपने अकॉर्डिंग करेंगे, ठीक है। उसके बाद दिनांक यानी डेट, जिस भी डेट को आप Lesson Plan बनाएंगे यहाँ पर वो डेट डालिएगा। कक्षा यानी क्लास की बात की जाए तो यहाँ पर सिक्स पड़ी है। चक्र यानी पीरियड की बात की जाए यहाँ पर फोर है। आप अपने according first second third fourth जो चाहें डाल सकते हैं। उसी तरीके से आप ड्यूरेशन यानी टाइम पीरियड भी अपने अकॉर्डिंग डिवाइड कर सकते हैं कि कितने मिनट को आप पीरियड ले रहे हैं, ठीक है। यानी थर्टी के लिए ले रहे हैं, थर्टी फाइव या फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव से ज़्यादा मत रखिएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप टाइम पीरियड भी लिखेंगे। और विषय की बात की जाए यानी सब्जेक्ट की, तो ये है आपका शारीरिक शिक्षा, और शारीरिक शिक्षा नामक विषय से आज हमारा प्रकरण है यानी टॉपिक है शारीरिक शिक्षा। तो आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे जनरल एम्स यानी जिसे आप सामान्य उद्देश्य कहते हैं हिंदी में। जनरल एम्स की बात की जाए तो इसमें आप जनरल इंफॉर्मेशन देंगे अपने स्टूडेंट्स को सब्जेक्ट से रिलेटेड। सब्जेक्ट है आपका शारीरिक शिक्षा, तो इससे संबंधित आप बच्चों को सामान्य जानकारियाँ देंगे। जैसा कि इसमें पहला पॉइंट दिया है, छात्रों में शारीरिक शिक्षा विषय के प्रति रुचि उत्पन्न करना। दूसरा है छात्रों में विषय विषयक उद्देश्यों की जानकारी देना। तीसरा है छात्रों को शारीरिक एवं मानसिक रूप से स्वस्थ रहने हेतु प्रेरित करना। चौथा है छात्रों को शारीरिक शिक्षा के महत्व की जानकारी देना। तो ये हो गए आपके सामान्य उद्देश्य जो कि आपके विषय से संबंधित थे। और मिनिएचर या डायग्राम की बात की जाए, ठीक है, तो यहाँ पर आप शारीरिक शिक्षा से संबंधित कोई भी लगा सकते हैं डायग्राम जो कि यहाँ पर दिया हुआ है। तो बिल्कुल आप ऐसे ही आप इंटरनेट से निकलवा करके या फिर बना करके भी लगा सकते हैं। आगे हम देखेंगे विशिष्ट उद्देश्य, यहाँ पर छिप गया है, आप साइड में विशिष्ट उद्देश्य डाल लीजिएगा। इसमें आप लिखेंगे छात्रों को शारीरिक शिक्षा नामक पाठ का अध्ययन कराते हुए उसके महत्व के विषय में बताना या जानकारी देना। तो इस तरह से जो आपका विशिष्ट उद्देश्य आएगा वो आपके टॉपिक से रिलेटेड आएगा। चूँकि आपका टॉपिक भी शारीरिक शिक्षा है तो इसमें आप टॉपिक ही लिखेंगे, ठीक है।
उसके बाद हम देखेंगे सहायक सामग्री, यानी जिसे आप टीएलएम कहते हैं। इसमें आप लिखेंगे पाठ से संबंधित चार्ट एवं चित्र। चूँकि आपने टीएलएम में पाठ से संबंधित चार्ट एवं चित्र का प्रयोग किया है, इसलिए आपने टीएलएम में ये शो किया है। अगर आप इसके अलावा कुछ और यूज़ कर रहे हैं तो वो भी आप टीएलएम में दिखाएंगे। उसके बाद आएगा पूर्व ज्ञान, यानी जिसे आप प्रीवियस नॉलेज कहते हैं। पूर्व ज्ञान की बात की जाए तो इसमें आप अपने स्टूडेंट्स के प्रीवियस नॉलेज के बारे में लिखेंगे कि उन्हें विषय संबंधी क्या जानकारी है पहले से ही। तो इसमें आप लिखेंगे छात्रों छा, छात्रों को शारीरिक शिक्षा के महत्व एवं स्वास्थ्य के बारे में सामान्य जानकारी है। तो पूर्व ज्ञान आप अपने हिसाब से भी बना करके लिख सकते हैं। तो यहाँ पर बात हो गई प्रीवियस नॉलेज के को लेकर के, जो कि आप अपने स्टूडेंट के बारे में लिखेंगे। उसके बाद आएगा प्रस्तावना प्रश्न, यानी जिसे आप इंट्रोडक्टरी टाइप क्वेश्चंस कहते हैं। इसमें आप पाठ से संबंधित संभावित प्रश्न बच्चों से निकलवाने के लिए इंट्रोडक्टरी टाइप क्वेश्चंस बनाएंगे। इसके लिए आप तीन कॉलम बना सकते हैं। साइड में आप क्रम संख्या डालेंगे, ठीक है, यहाँ पर डाल लीजिएगा, अदरवाइज़ आप ऐसे ही नंबरिंग कर दीजिएगा। उसके बाद छात्राध्यापिका कथन या छात्राध्यापक कथन, उसके बाद छात्र कथन, इस तरह से आप तीन कॉलम बना करके सबसे पहला प्रश्न आप पूछेंगे, छात्रों आप कौन कौन से खेल खेलते हैं? छात्र बताएंगे क्रिकेट, लूडो, खो खो। फिर आप दूसरा प्रश्न करेंगे, इनमें से किस खेल द्वारा शरीर मजबूत बनता है? बच्चे बताएंगे क्रिकेट, खो खो से जो शरीर है वो मजबूत बनता है। फिर आप तीसरा प्रश्न करेंगे, शारीरिक शिक्षा किसे कहते हैं? तो यहाँ पर स्टूडेंट्स के लिए प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन आ गया, क्योंकि उन्हें इसका उत्तर नहीं पता। अब यहीं से आप उद्देश्य कथन बनाएंगे। उद्देश्य कथन में आप लिखेंगे, छात्रों आज हम शारीरिक शिक्षा नामक पाठ का विस्तार पूर्वक या विस्तृत अध्ययन करेंगे। तो इस तरह से जो आपका उद्देश्य कथन आएगा वो आपके टॉपिक से रिलेटेड आएगा। उसके बाद हम देखेंगे प्रस्तुतिकरण प्रश्न। प्रेजेंटेशन क्वेश्चंस की बात की जाए तो इसमें आप टॉपिक को पढ़ाने के लिए प्रिपेयर रहेंगे। टॉपिक से रिलेटेड आप डेवलपिंग क्वेश्चंस भी पूछ सकते हैं या फिर अपने टॉपिक को ऐसे ही स्टार्ट कर सकते हैं। इसके लिए भी आप तीन कॉलम बनाएंगे, क्रम संख्या, छात्राध्यापिका या छात्राध्यापक क्रिया, छात्र क्रिया। इसमें प्यूपल टीचर एक्टिविटी में टीचर स्टार्ट करेंगे। इसमें आप लिखेंगे, शरीर और मस्तिष्क को शरीर और मस्तिष्क को स्वस्थ रखने के लिए जो सीख, ज्ञान और क्रियाएं कराई जाती हैं वह शारीरिक शिक्षा कहलाती है। शरीर कार्य के अंतर्गत सॉरी शारीरिक कार्य के अंतर्गत व्यायाम, खेलकूद, तैराकी, शारीरिक शिक्षा हेतु क्रियाएं, चलना, दौड़ना। आगे हम देखेंगे इसी में छात्र अनुक्रिया यानी स्टूडेंट्स रिस्पॉन्स की बात की जाए तो सभी स्टूडेंट्स इस चीज़ को ध्यानपूर्वक सुनेंगे, ठीक है। और मिनिएचर या डायग्राम की बात की जाए तो बिल्कुल आप ऐसे खेलों का चित्र लगा सकते हैं जो भी आपके प्ले होते हैं, ठीक है, जैसे क्रिकेट है, हॉकी है, खो खो है, तो उनका आप डायग्राम लगा सकते हैं। फिर आगे हम इसी में देखेंगे आपके कुछ और पॉइंट।
फिर था चलना दौड़ना, फिर कूदना, फिर पीटी कैंप लगाना, पिरामिड बनाना आदि शारीरिक शिक्षा के अंतर्गत आते हैं। तो इस तरह से आप लिखेंगे। उसके बाद आप विकासात्मक प्रश्न पूछेंगे, यानी डेवलपिंग क्वेश्चंस पूछेंगे। फर्स्ट है आपका, छात्रों अपनी रक्षा हेतु कौन सी क्रियाएं करते हैं, ये आपने पूछा। स्टूडेंट रिस्पॉन्स में स्टूडेंट ने आंसर दिया कुश्ती, जूडो, ठीक है, ये है। फिर उसके बाद दूसरा है शरीर को फुर्तीला बनाने के लिए क्या करते हैं, बच्चे बताएंगे खेल कूद, नृत्य आदि। फिर आपने तीसरा प्रश्न किया, शारीरिक शिक्षा द्वारा किन किन नैतिक मूल्यों का विकास होता है। तो यहाँ पर स्टूडेंट्स के लिए प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन आ गया, इस पर आप एक्सप्लेन करेंगे, यानी एक्सप्लेनेशन मेथड का यूज़ करेंगे। इसमें आप लिखेंगे शारीरिक शिक्षा के द्वारा नैतिक मूल्यों जैसे भावना, विचारशीलता, दृढ़ता आदि नैतिक मूल्यों का विकास होता है। तो इस तरह से आप एक्सप्लेन करेंगे इन चीज़ों को, ठीक है। तो आप इन्हें देख लीजिए, आप वीडियो पॉज करके लिख सकते हैं। साथ ही डायग्राम या मिनिएचर की बात की जाए तो आप शारीरिक शिक्षा से रिलेटेड कोई भी ऐसे आप मार्केट से आपको चार्ट मिल जाएगा, ऐसे काट करके लगा सकते हैं, या फिर आप इंटरनेट से भी निकलवा करके या फिर खुद से बना करके भी लगा सकते हैं। तो आप इन्हें देख लीजिए। उसके बाद हम देखेंगे कॉम्प्रहेंसिव क्वेश्चंस, यानी जिसे आप बोध प्रश्न या बोधात्मक प्रश्न कहते हैं। कॉम्प्रहेंसिव क्वेश्चंस की बात की जाए तो इसमें आप अपने स्टूडेंट्स की मेंटल एबिलिटी को चेक करने के लिए टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन दे सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आपका दिया हुआ है, पहला, शारीरिक शिक्षा से संबंधित खेल कौन-कौन से हैं। इसमें जैसे व्यायाम, प्राणायाम, तैराकी, क्रिकेट, लूडो आदि जो है वो शारीरिक शिक्षा से संबंधित खेल हैं। फिर आपने दूसरा प्रश्न दिया, शारीरिक शिक्षा के क्या लाभ हैं बताइए, ठीक है। तो यहाँ भी स्टूडेंट बता देंगे जो भी लाभ होंगे, एक दो यहाँ पर वैसे दिए थे, छिप गए हैं। उसके बाद आएगा श्यामपट्ट कार्य, यानी जिसे आप ब्लैक बोर्ड वर्क कहते हैं। ब्लैक बोर्ड वर्क की बात की जाए तो इसमें आप ब्लैक चार्ट को काट करके वाइट स्पार्कल पेन से चीज़ें वैसे ही मेंशन करेंगे जैसे कि आप फर्स्ट पेज पे डालते हैं। दिनांक, विषय, प्रकरण, कक्षा, चक्र और अवधि। उसके बाद ऐसे ही आप डाल सकते हैं शारीरिक शिक्षा से संबंधित कौन-कौन से खेल हैं, ठीक है। आप चाहें तो क्वेश्चन अपने हिसाब से भी बना करके लिख सकते हैं। उसके बाद आएगा निरीक्षण कार्य, यानी जिसे आप इंस्पेक्शन वर्क कहते हैं। इंस्पेक्शन वर्क की बात की जाए तो इसमें आप कक्षा का निरीक्षण करेंगे जब छात्र या छात्राएं श्यामपट्ट कार्य अपनी उत्तर पुस्तिका में उतार रहे होंगे। इसमें आप लिखेंगे, जब छात्र श्यामपट्ट कार्य अपनी कार्य पुस्तिका में उतार रहे होंगे तब छात्र अध्यापक कक्षा में घूम घूम कर निरीक्षण करते हुए छात्रों की सहायता भी करेंगे। तो ये हो गया निरीक्षण कार्य जिसे आपके द्वारा किया जाएगा। उसके बाद आएगा पुनरावृत्ति प्रश्न, यानी जिसे आप रिवीजन वर्क या फिर आप रिकैपिटुलेटरी टाइप क्वेश्चंस भी कहते हैं। इसमें आप पूरे टॉपिक का दोबारा से क्लास में रिवीजन करवाएंगे। इसके लिए आप टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन दे सकते हैं, जैसा कि इसमें फर्स्ट दिया है, शारीरिक शिक्षा किसे कहते हैं। दूसरा है समय का सदुपयोग कैसे कर सकते हैं। तो ये हो गए आपके सी डब्ल्यू टाइप क्वेश्चन, जिन्हें आप बच्चों को क्लास में दे करके टॉपिक का रिवीजन करवाएंगे। लास्ट में आएगा गृह कार्य, यानी जिसे आप होमवर्क कहते हैं। होमवर्क की बात की जाए तो इसमें आप बच्चों को घर से करने के लिए टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन दे सकते हैं। जैसे कि इसमें दिया निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पहला है शारीरिक शिक्षा की आवश्यकता क्यों होती है। दूसरा है शारीरिक शिक्षा के लाभ बताइए। तो इस तरह से भी आप बच्चों को घर से करने के लिए होमवर्क देंगे। और यहाँ पर जो आपका लेसन प्लान नंबर थर्टीन था वो कंप्लीट हो गया है। इसके नेक्स्ट वीडियो की बात की जाए तो हम बात करेंगे लेसन प्लान नंबर फोर्टीन को लेकर के, जो कि आपका एक नए टॉपिक पर बेस्ड होगा, तो उसे हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो I hope दोस्तों आप सभी को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे चैनल Study With Mahesh को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारे द्वारा जो भी वीडियो अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करे। साथ ही वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट द्वारा आपके जो भी प्रश्न हैं आप उनका उत्तर पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अपने एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।